ओके, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। वाणिज्यवाद, Merchantalism एंड Capitalism, जिसकी चर्चा हम लोग लास्ट टाइम पे भी कर रहे थे। मर्केंटलिज्म या वाणिज्यवाद एक ऐसी प्रक्रिया है जिस प्रक्रिया के अंतर्गत मुख्यतः मुख्यतः व्यापार और व्यवसाय के दृष्टिकोण से इनको केंद्र बना के केंद्र बना के एक अर्थव्यवस्था की स्थापना की जाती है। तो एक प्रकार से यह एक इकोनॉमिक सिस्टम है, जिस इकोनॉमिक सिस्टम में हम लोग मुख्यतः व्यापार उन्मुखी होते हैं, ट्रेड ओरिएंटेड होते हैं, कॉमर्स ओरिएंटेड होते हैं। हम मुख्यतः इस प्रक्रिया में बाज़ार उन्मुख होते हैं, हम बाजारीकरण की प्रक्रिया पर बल देते हैं। यह ऐसी प्रक्रिया है जिस प्रक्रिया के अंतर्गत निर्यात को प्रोत्साहित किया जाता है, जबकि आयात को हतोत्साहित किया जाता है। निर्यात उन्मुखी चीज़ों पर, पद्धतियों पर और व्यवस्थाओं पर काम किया जाता है। ऐसा माना जाता है कि जब यूरोपीय रेनेसां यूरोपियन रेनेसां हुआ और रेनेसां के बाद जो ज्ञान विज्ञान और तकनीक का विकास हुआ, उस विकास की प्रक्रिया में मुख्यतः यूरोपीय देशों को अपनी तकनीकों को, अपने मशीनीकरण मशीनों को बेचने के लिए और उससे विनिर्मित जो मैन्युफैक्चरिंग मैन्युफैक्चर्ड जो कमोडिटीज़ थे, उन कमोडिटीज़ को भी बेचने के लिए उनको मुख्यतः बाज़ार की आवश्यकता पड़ी। अब उस बाज़ार की आवश्यकता के लिए और दूसरी बात, जो यूरोपीय जनसंख्या का लगातार दबाव बढ़ रहा था, उस जनसंख्या को कहीं अन्य नगर में, कहीं अन्य देशों में भी शिफ्ट करने की आवश्यकता हुई। तो इस प्रक्रिया ने भी बाजारीकरण को जन्म दिया, ठीक है, या भौगोलिक खोजों को जन्म दिया। अब जब भौगोलिक खोजों को जन्म दिया तो भौगोलिक भौगोलिक खोजों के फलस्वरूप जहाँ जहाँ पे यूरोपीय कंपनियों ने, यूरोपीय देशों ने बाजारीकरण किया, जहाँ जहाँ पे इन लोगों ने अपनी कोठियाँ स्थापित किया, व्यापार वाणिज्य शुरू किया, वहाँ पे धीरे धीरे वहाँ के सिस्टम को, वहाँ के संसाधनों को, चाहे वो ह्यूमन रिसोर्सेज हों, चाहे वो नेचुरल रिसोर्सेज हों, चाहे वो अदर रिसोर्सेज हों, उन रिसोर्सेज पे धीरे धीरे अधिकार करना शुरू कर दिया। तो ये वाणिज्यवाद एक ऐसी प्रक्रिया है Merchantalism, जिस प्रक्रिया में अपनी विनिर्मित वस्तुओं को बेचने के लिए बाजार की आवश्यकता हुई, अपने मशीनी मशीनों के लिए, अपने कंपनियों के लिए, फैक्ट्रियों के लिए सस्ते श्रम की आवश्यकता हुई, और तीसरी बात, अपनी तकनीकों के लिए और अपने बाज़ार के लिए रॉ मटेरियल्स, कच्चे माल की आवश्यकता हो, जिसे कहते हैं रॉ मटेरियल्स। तो कच्चे माल की आवश्यकता, इन्हीं सब प्रक्रियाओं से जुड़ी जो विचारधारा है, ठीक है, वह कहलाती है आपका वाणिज्यवाद या मर्केंटलिज्म। मर्केंटलिज्म की प्रक्रिया में में अगर केवल भारतीय परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो भारतीय परिप्रेक्ष्य में जब यूरोपीय कंपनियां आती हैं, चाहे वह पुर्तगाल हो, चाहे वह आपका हॉलैंड हो, नीदरलैंड हो, या आपका डेनमार्क हो, डच, ब्रिटेन, फ्रांस, कोई भी देश, जो देश आती हैं, <clears throat> इन देशों ने सबसे पहले भारत में अपनी कोठियाँ स्थापित करने का प्रयास किया, व्यापारिक सुविधा प्राप्त करने का प्रयास किया और आगे चलकर यहीं यहीं पे इन कोठियों आदि के माध्यम से बाजार तक पहुंच बनाया भा और भारत से सस्ता श्रम और कच्चा माल प्राप्त करने का लगातार प्रयास करते रहे और इसी प्रक्रिया से उन लोगों ने यहाँ काम किया और धीरे धीरे यही प्रक्रिया आगे बढ़कर एक औपनिवेशिक प्रक्रिया, एक कॉलोनियल सिस्टम में परिवर्तित हो जाती है। वाणिज्यवाद के फलस्वरूप ऐसी फसलों को प्रोत्साहित किया गया, ऐसे क्रॉप्स पे काम किया गया, ऐसे उत्पादन पद्धति पे, मोड ऑफ प्रोडक्शन पे जोर दिया गया जो जिनमें नकदी में परिवर्तित होने की संभावना तेज हो। तो ऐसी फसल नकदी फसल कहलाती है जिसमें नकदी में परिवर्तित होने की क्षमता तीव्र पाई जाती है, जो जल्दी से नकदी में परिवर्तित हो जाता है, ऐसे चीज़ों को हम कहते हैं नकदी फसल या वाणिज्यिक फसल। तो जो नकदी फसल या वाणिज्यिक फसल है, ठीक है, जो कमर्शियल क्रॉप्स हैं, जैसे गन्ना हो गया, जैसे नील हो गया, जैसे अफीम हो गया, जैसे आपका चाय हो गया, हाँ, तो रेशम हो गया, कपास हो गया, तो इन चीज़ों पर, ठीक है, रबर की खेती हो गई, इन चीज़ों पर मुख्यतः पहले सरकार, पहले ब्रिटिश कंपनियों ने और यूरोपीय कंपनियों ने जोर दिया और इन्हीं पे अधिकार करने की जो प्रवृत्ति है, इसके अंतर्गत जो इसका मूल स्रोत था, मूल अवधारणा थी, वह अवधारणा थी वाणिज्यवाद की। तो आगे आते हैं, वाणिज्यवाद की प्रक्रिया में एक अन्य बात भी देखी जाती है कि वाणिज्यवाद के अंतर्गत कंपनियां या देश अपने संसाधनों को की सुनिश्चितता के लिए, बाजारीकरण के लिए कभी-कभी शक्ति का भी प्रयोग करती हैं। शक्ति के बल पर भी बाजार पे अधिकार करने की उनमें प्रवृत्ति होती है। एक मोनोपोली होती है जो बाजार पे अधिकार की प्रवृत्ति से चलती है। तो यह प्रवृत्ति जैसे भारतीय परिप्रेक्ष्य में देखते हैं, पुर्तगालियों ने ब्लू वाटर पॉलिसी शुरू किया, आर्म कार्टेजा पद्धति शुरू किया, इसी तरह भारत में प्रचलित ददनी प्रथा और दस्तक प्रथा, दस्तक प्रथा जिसमें व्यापारिक छूट दी गई, और ददनी प्रथा का मतलब होता है advance money as a caution money, जो कि किसानों को या श्रमिकों को किसी भी खेती के लिए या किसी व्यवसाय को शुरू करने के लिए या उन उस किसी अन्य कंपनी या सिस्टम के तहत कार्य करने के लिए एडवांस में मनी दी जाती है, ठीक है। तो वह आपका एक प्रकार से वह पेशगी के रूप में वह था आपका ददनी प्रथा। तो इन सब के माध्यम से भारतीयों की बाज़ारों तक इन लोगों ने पहुंच अपना सुनिश्चित किया, भारतीय कच्चे माल पे अपनी पहुंच बनाई, भारतीयों, भारतीयों के जो सस्ता श्रम उपलब्ध था, भारतीय श्रम पे अधिकार करने का प्रयास किया, ठीक है, और इसका काफ़ी दुरुपयोग भी उन लोगों ने किया। इसी के परिप्रेक्ष्य में आप देखे होंगे यही दस्तक प्रथा के परिप्रेक्ष्य में ही बक्सर का युद्ध होता है। तो कुल मिला के अब देखिए ब्लू वाटर पॉलिसी क्या है। ब्लू वाटर पॉलिसी पुर्तगाली गवर्नर डी अल्मेडा के द्वारा शुरू किया गया। डी अल्मेडा, डी अल्मेडा का मुख्य कथन था कि वो कहता था कि भारत में, भारत में अगर सफल होना है या भारत में हम तभी तक अपनी सफलता बनाए रख सकते हैं जब तक हम समुद्र पर अधिकार करेंगे या नीले पानी पर अधिकार करेंगे। तो उसका मतलब था कि भारतीय बाजार पे एकाधिकार करने के लिए जो हिंद महासागर का क्षेत्र है या हिंद महासागर है, उन क्षेत्रों पे अधिकार करना ज़रूरी है और वहीं पे अधिकार करने की प्रवृत्ति कहलाती है ब्लू वाटर पॉलिसी, जो पुर्तगालियों की है। ठीक, तो एक तो आपका ब्लू वाटर पॉलिसी हो गई। आजकल का एक नया टर्म है ब्लू इकानमी। ब्लू इकानमी जो मुख्यतः एक प्रकार से प्राकृतिक संसाधनों और खासकर आकाश की जो, जो आपका अंतरिक्ष संसाधन है, आकाश जो है ब्लू आपका हेमिस्फेयर, इन पे अधिकार करने की प्रवृत्ति है। ठीक है, तो इन पे अधिकार करने की प्रवृत्ति आजकल कहलाती है ब्लू इकानमी। तो ब्लू इकानमी के तहत कि जैसे ही आपका यह ब्लू वाटर पॉलिसी है जो कि जो डी अल्मेडा का है। इसी तरह आर्म कार्टेजा पद्धति है जो डी अल्मेडा जो पुर्तगालियों के द्वारा शुरू किया गया। इसका तात्पर्य यह था, पुर्तगालियों ने यह नियम बनाया था कि कोई भी, कोई भी कार्गो, व्यापारिक कार्गो, मालवाहक कार्गो तब तक हिंद महासागर के क्षेत्रों से नहीं गुजर सकता जब तक पुर्तगाली उसे अपना परमिट न जारी करें, जब तक पुर्तगाली उसे आज्ञा पत्र न दे या उसकी स्वीकृति या आज्ञा न प्रदान करें। तो इसके माध्यम से पुर्तगालियों ने समझिए हिंद महासागर के व्यापार पे अपनी मोनोपोली स्थापित कर लिया, एकाधिकार कर लिया। यह जो मोनोपोली की प्रवृत्ति थी, ठीक है, इसी मोनोपोली की प्रवृत्ति के फलस्वरूप लगातार खुद यूरोपीय कंपनियां जो हैं एक दूसरे से उलझ गई और आपस में भी इनमें बहुत सारे युद्ध हुए।
यह आम काटेजा पद्धति को तत्कालीन समय में जो मुगल एम्पायर था, मुगल प्रशासक भी इसको मान्यता देते थे और मुगलों को प्रतिवर्ष एक काटेजा फ्री में दिया जाता था। यह आम काटेजा सिस्टम और ब्लू वाटर पॉलिसी ये नेपोलियन बोनापार्ट के कॉन्टिनेंटल सिस्टम कॉन्टिनेंटल सिस्टम मतलब महाद्वीपीय व्यवस्था की याद दिलाती है। महाद्वीपीय व्यवस्था का तात्पर्य था कि नेपोलियन बोनापार्ट ने जब अपनी साम्राज्यवादिता की पूर्ति के लिए के लिए मुख्यतः इंग्लैंड, ब्रिटेन को आर्थिक रूप से कमज़ोर करना चाहा, उसके संसाधनों को नष्ट करने का प्रयास किया, अन्य देशों के साथ उसके संबंधों को प्रभावित करने का प्रयास किया। तो यह जो एक प्रकार से ब्रिटेन की आर्थिक नाकेबंदी थी, इस आर्थिक नाकेबंदी में कहा गया कि कोई भी जहाज़ अगर वह भूमध्य सागर की तरफ से जा रहा है और वह फ्रांसीसी क्षेत्र के तरफ से तभी जा सकता है जबकि फ्रांसीसी सरकार उसे अनुमति प्रदान करे। तो इसके माध्यम से सैनिक साज सज्जा के सामानों को जो आपके आपके एक प्रकार से जो मिलिट्री इक्विपमेंट से, जो आपके स्ट्रेटजिक इक्विपमेंट थे, सामरिक सामरिक वस्तुएँ थी, इन सब पे वह अधिकार करना चाहता था नेपोलियन। दूसरा, आर्थिक व्यापार वाणिज्य को प्रभावित करके वह इंग्लैंड या ब्रिटेन की शक्ति को भी तोड़ना चाहता था। और यही बाद में जो ब्लू वाटर, जो इनका कॉन्टिनेंटल महाद्वीपीय व्यवस्था है नेपोलियन की, यही व्यवस्था नेपोलियन के पतन का एक महत्वपूर्ण कारक हुआ, क्योंकि अन्य जो भूमध्य सागर के सटे देश थे जो मुख्यतः ब्रिटेन आज से संपर्क रखते थे और दूसरा जिनका व्यापार वाणिज्य उन क्षेत्रों से होता था, वे लोग धीरे धीरे नेपोलियन से किनारा कर गए। चाहे स्पेन हो, चाहे आपका स्पेन के साथ साथ वही स्पेन, पुर्तगाल, जो अन्य क्षेत्र हैं वो धीरे धीरे इससे दूर होते गए। हाँ, तो कुल मिला के तो यह एक जो बाजारीकरण की व्यवस्था है जो वाणिज्यवाद को जन्म देती है। भारतीय, जब भारत में औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था स्थापित हुई, जब colonial economy in India, colonial economy in India का मतलब है कि भारत, जब भारत में ब्रिटिश उपनिवेशवाद था या यूरोपीय उपनिवेशवाद था, उस समय की जो भारतीय अर्थव्यवस्था है कैसे वाणिज्यवाद के दौर से गुजरी और व्यापार वाणिज्य किन किन फ़ेज़ से होकर आगे बढ़ती है, इस पद्धति में मुख्यतः कार्ल मार्क्स ने महत्वपूर्ण शोध किया। कार्ल मार्क्स के साथ साथ इस पर भारतीय विद्वानों में आर पी दत्त, रजनी पाम दत्त ने इस पर महत्वपूर्ण कार्य किया। रजनी पाम दत्त ने इंडिया टुडे आज का भारत में इस पे महत्वपूर्ण कार्य करते हुए ब्रिटिश औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था को जो भारत में लागू थी उसे तीन कालों में बांटा। ब्रिटिश औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था को उसे तीन कालों में बांटा। पहला काल इन्होंने कहा वाणिज्यिक पूंजीवाद का। तो पहली, पहला जो अर्थव्यवस्था है वह क्या है? वह वाणिज्यिक पूंजीवाद का है। यह एक प्रकार से कमर्शियल Capitalism है। दूसरा आपका औद्योगिक पूंजीवाद है जो इंडस्ट्रियल Capitalism को दर्शाता है। तीसरा आपका वित्तीय पूंजीवाद या फाइनेंशियल Capitalism को दर्शाता है। अब समझिएगा, ये महत्वपूर्ण तथ्य है इस प्र, इस प्रक्रिया को समझने के लिए। और कई बार ये आरपी दत्ता का यह कथन या स्टेटमेंट और यह जो उनका डिफिनेशन है, विभाजन है, इस पर बहुत सारे क्वेश्चन भी आपको बनते हैं। जो वाणिज्यिक पूंजीवाद का दौर है, इस पूंजीवाद में समझिएगा, वाणिज्यिक पूंजीवाद मतलब पूंजी को कमाने का मुख्य माध्यम क्या था? वाणिज्य था। अब वाणिज्यिक पूंजीवाद का प्रक्रिया है जिस प्रक्रिया में मुख्यतः सत्रह सौ सत्तावन से लेकर मतलब from the start of Plassey war या कह सकते हैं कि after the Plassey Plassey war, तो सत्रह सौ सत्तावन से लेकर 1813 तक, 1813 तक जो ब्रिटिश सरकार की आर्थिक नीति भारत में रही वह वाणिज्यिक पूंजीवाद की रही है, जिसमें ब्रिटिश सरकार ने क्या किया, मुख्यतः भारत में अपने साम्राज्य विस्तार को आधार बनाया और दूसरा भारत से राजस्व वसूली वसूली या लगान वसूली को अपना मुख्य आधार बनाया। तो लगान वसूली या जो राजस्व वसूली की प्रक्रिया है, ठीक है, जो मुख्यतः वाणिज्यिक पूंजीवाद के अंतर्गत आता है, इसमें क्या किया गया, इसमें ब्रिटिश औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था ने पूरी तरह से भारत से बड़ी मात्रा में लगान वसूल करना शुरू किया, यहाँ पर इसके माध्यम से शोषण करना शुरू किया, अधिक से अधिक भारत से भू राजस्व वसूल किया जा सके, अधिक से अधिक भारत से लगान वसूल किया जा सके, टैक्स प्राप्त हो, कर प्राप्त हो, इस प्रक्रिया पर इन लोगों ने मुख्यतः काम किया। और इसी पृष्ठभूमि में रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा इलाहाबाद की संधि के बाद, जो इलाहाबाद की दो संधि हुई, पहली संधि हुई आपका 12 अगस्त 1765 को और दूसरी संधि हुई इलाहाबाद की 16 अगस्त 1765 को। इन दोनों संधियों के बाद बाद बंगाल, बिहार, उड़ीसा में द्वैध शासन की शुरुआत की गई, जिसे कहते हैं डायआर्की सिस्टम। डायआर्की सिस्टम या द्वैध शासन की शुरुआत की गई। यद्यप द्वैध शासन के जनक माने जाते हैं लियोन कार्टियर, लियोन कार्टियर द्वैध शासन के जनक माने जाते हैं, ठीक है। तो कुल मिला के व्यवस्था पैंसठ से लागू होती है, जिसमें बंगाल, बिहार, उड़ीसा के क्षेत्रों में अलग-अलग शासक प्रशासक नियुक्त कर दिए गए, जिनका मुख्य काम लगान वसूली था, जबकि शासन सत्ता पे अधिकार ब्रिटिश सरकार ने रख लिया। और यही दोनों पद्धति जो थी कहलाती है डायआर्की सिस्टम या द्वैध शासन। एक स्थान पे दो लोगों का शासन, मतलब जो आपका दीवानी का अधिकार था, ठीक है, जिसमें लगान वसूली मुख्यतः आता है, यह अधिकार भारतीयों को दे दिया गया। और निजामत का अधिकार, जिसमें मुख्यतः सैनिक मामले, वैदेशिक नीतियाँ, शासन प्रशासन आता है, इस पे अधिकार किसने कर लिया? ब्रिटिश सरकार ने। तो एक स्थान पे दो शासन पद्धति को कहते हैं द्वैध शासन या डायआर्की सिस्टम। तो डायआर्की सिस्टम जो शुरू हुआ, इस प्रक्रिया से ब्रिटिश सरकार ने लगातार भारतीयों का शोषण किया, भारी मात्रा में भू राजस्व वसूल किया, भारी मात्रा मात्रा में राजस्व वसूली से ये लोग अधिक से अधिक धन प्राप्त कर लिए। तो यह जो प्रारंभिक दौर है वाणिज्यिक पूंजीवाद का, इस पूंजीवाद में राजस्व वसूली पर ज़्यादा जोर दिया गया, साथ ही साथ उन फसलों पर जोर दिया गया जो वाणिज्यिक दृष्टि से दृष्टि से महत्वपूर्ण हों। ऐसी कंडीशन में में अगर देखा जाए तो जिस तरह से भारत से भारत से पूंजी प्राप्त करने का प्रयास किया गया पहले चरण में, उससे लगातार बिहार बंगाल के क्षेत्रों में, उड़ीसा के क्षेत्रों में लगातार किसानों का शोषण हुआ। इसीलिए इतिहासकार पर्सिवल स्पीयर कहता है, पर्सिवल स्पीयर ने ने इस काल को इस काल को बेशर्मी एवं खुली लूट का काल कहा है। पर्सिवल स्पीयर ने द्वैध शासन के समय को एक प्रकार से से बेशर्मी एवं खुली लूट का काल कहा है पर्सिवल स्पीयर ने, जबकि के एम पनिक्कर ने के एम पनिक्कर ने सत्रह सौ पैंसठ से लेकर सत्रह सौ पैंसठ से लेकर लेकर सत्रह सौ बहत्तर तक काल को इन्होंने भारत में डाकू राज्य, भारत में डाकू राज्य का काल कहा है, the age of robbers, the age of dacoits in India. तो जहां के एम पनिक्कर ने द्वैध शासन के समय को भारत में डाकू राज्य के रूप में कहा है, तो कभी कभी पूछता है किसने कहा है, याद रखिए के एम पनिक्कर ने डाकू राज्य कहा है, जबकि पर्सिवल स्पीयर ने इस काल को बेशर्मी एवं खुली लूट का काल कहा है। जॉन सुलिवन इसी संदर्भ में कहता है, उसका कमेंट भी यहाँ पर जरूरी है। जॉन सुलिवन कहता है कि हमारी व्यवस्था एक ऐसे स्पंज की तरह कार्य करती है, जो कि गंगा से जल निचोड़ती है और जाकर टेम्स नदी में गिरा देती है। यह कथन किसका है? जॉन सुलिवन का। और तीनों कथन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, जो मैंने आपको अभी बताया, चाहे वो पर्सिवल स्पीयर हो, चाहे जॉन सुलिवन हो और चाहे के एम पनिक्कर हो। अच्छा, जब सत्रह सौ पैंसठ में एक रिपोर्ट आई जिसका नाम था फर्म ईयर, फर्म ईयर का रिपोर्ट आया, तो फर्म ईयर की रिपोर्ट ने कहा, कहा कि सत्रह सौ पैंसठ से बाद, सॉरी, इन्होंने, जब इन्होंने रिपोर्ट पेश किया, कहा कि सत्रह सौ पैंसठ से बाद, बाद, बाद भारतीयों का या इन क्षेत्रों में इनका व्यापक शोषण किया गया और भारी मात्रा में राजस्व की वसूली की गई, इससे हमें पता चलता है। तो पहला काल जो था वह वाणिज्यिक पूंजीवाद का काल था। अब जब दूसरा काल चला अठारह सौ तेरह में, अठारह सौ तेरह से क्या हुआ, कंपनी के व्यापारिक अधिकार बहुत सारे कंट्रोल कर लिए गए। चाय और चीन से व्यापार को छोड़कर, चाय का व्यापार और चीन देश से व्यापार को छोड़कर सारे व्यापारिक एकाधिकार कंपनी से, ठीक है, कंपनी से ले लिए गए। ऐसी कंडीशन में क्या हुआ कि दूसरे दौर में जो ब्रिटिश औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था थी, इस अर्थव्यवस्था ने मुख्यतः उद्योग आधारित, आधारित अर्थव्यवस्था की बात किया, उद्योगों पर जोर दिया और उद्योगों पर जोर देने के कारण, कारण एक तरफ तो इन लोगों ने भारतीय कुटीर उद्योग, भारतीय लघु उद्योग को नष्ट करने का प्रयास किया, जिसे दादा भाई नौरोजी ने जिसका सिद्धांत दिया बी औद्योगिकरण के नाम पर, जिसको कहते हैं डी इंडस्ट्रियलाइजेशन, तो बी औद्योगिकरण के नाम पर दिया। और दूसरी बात, अपने मशीनों के लिए, अपनी तकनीकों के लिए, अपने उद्योगों के लिए भारत की अर्थव्यवस्था को उसी के अनुरूप साधन के रूप में प्रयोग किया। जैसे उन्हीं खेती पे बल दिया गया जो खेती मुख्यतः औद्योगिक पूंजीवाद के लिए ज़रूरी हो, जो उनके उद्योगों के लिए ज़रूरी हो, जो उनके मशीनी मशीनों के लिए ज़रूरी हो, ठीक है। तो जैसे मुख्यतः इस दौर में आप कह सकते हैं कि इस दौर में जो तेरह से सत्तावन तक का समय है, इसमें क्या किया गया, इसमें मुख्यतः चाय पे जोर दिया गया, काफ़ी पे जोर दिया गया, रबड़ पे जोर दिया गया, नील की खेती पे, नील की खेती पे जोर दिया गया, अफीम की खेती पे जोर दिया गया। हाँ, तो उद्योगों में जिसकी ज़्यादा आवश्यकता थी, जो एज अ रॉ मटेरियल्स कच्चे माल के रूप में जिनका प्रयोग मशीनों में ज़्यादातर किया जा सके, कंपनियों के लिए किया जा सके, उद्योगों के लिए किया जा सके, उनका ही ज़्यादा प्रयोग इसमें किया गया, जो औद्योगिक पूंजीवाद का दौर को दर्शाता है। ठीक है, तो यह हो गया आपका औद्योगिक पूंजीवाद का दौर। अब ठीक है, इसमें भू राजस्व में बहुत सारे परिवर्तन किए गए, भू राजस्व नीति में परिवर्तन किया गया। जैसे शुरुआत में भूमि को ठेके पे दिया गया, जिसे कहते हैं इजारेदारी व्यवस्था। भूमि के भूमि को ठेके पे देने की पद्धति कहलाती है इजारेदारी व्यवस्था। इजारेदारी व्यवस्था के बाद बाद जब वारेन हेस्टिंग्स आया तो उसने क्या किया, इजारेदारी व्यवस्था के स्थान पे उसने पहले इस्तिमरारी व्यवस्था की शुरुआत की। और उसने पहले, ठीक है, उसने सॉरी उसने पहले एक वर्षीय प्रबंधन की बात किया और इजारेदारी व्यवस्था तो चलती ही रही साथ ही साथ कई क्षेत्रों में। इसके बाद तो इजारेदारी व्यवस्था के बाद जो भूमि ठेके देने की पद्धति थी, ठीक है, उसके बाद जब कॉर्नवालिस आए तो कॉर्नवालिस ने क्या किया, इसके स्थान पे इस्तिमरारी व्यवस्था, इस्तिमरारी व्यवस्था का मतलब होता है अस्थायी भूमि बंदोबस्त, ठीक है। तो जो पहले 1790 में 10 वर्ष के लिए किया गया और सत्रह सौ तिरानवे में जाके जो अस्थायी बंदोबस्त के रूप में बदल दिया गया। तो पहली व्यवस्था इनकी एक चली इजारेदारी व्यवस्था, फिर आ गया एक वर्षीय प्रबंधन की व्यवस्था, उसके बाद आ गई आपका 10 वर्षीय प्रबंधन की व्यवस्था, उसके बाद आ गया आपका अस्थायी बंदोबस्त की व्यवस्था। इसके बाद कुछ क्षेत्रों में आगे चलकर रैयतवाड़ी व्यवस्था स्वीकार की गई और पंजाब आदि के क्षेत्रों में आगे चल के महालवाड़ी व्यवस्था की शुरुआत कर दी गई। तो कुल मिला के अनेक व्यवस्थाओं के नाम पर, ठीक है, ब्रिटिश सरकार ने इनके माध्यम से केवल और केवल भारतीय भारतीय भूमि से, भारतीय क्षेत्र से अधिक से अधिक मात्रा में कर वसूल करने का ही प्रयास किया। लगातार इन सब के माध्यम से कहीं न कहीं श्रमिकों का और किसानों का शोषण ही किया गया। और इसी औद्योगिक अर्थव्यवस्था को व्यापक रूप से स्थापित करने के लिए, औद्योगिक अर्थव्यवस्था को स्थापित करने के लिए ही रेलवे का विकास भी किया गया, रेलवे का विकास भी किया गया। और जो रेलवे का विकास किया गया, यह रेलवे का विकास मुख्यतः गारंटी पद्धति पर शुरू हुआ। और रेलवे के विकास के जो पहला ठेका दिया गया था, ठीक है, तो वह था आपका इंडियन पेनिनसुला, ठीक है, वह था आपका इंडियन पेनिनसुला कंपनी को दिया गया था, इंडियन पेनिनसुला कंपनी को दिया गया था। तो कुल मिला के भारत में पहली रेल चली अठारह सौ तिरपन में, ठीक है, तो ये सब तो अपना अलग मैटर है। अब तीसरे काल में आते हैं, वित्तीय पूंजीवाद। जो तीसरा काल अठारह सौ अट्ठावन से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद शुरू होता है। इस काल में ब्रिटिश सरकार ने क्या किया, मुख्यतः मुख्यतः पूज मुख्यतः वित्तीय पूंजीवाद मुख्यतः उन्हीं क्षेत्रों में पैसा लगाया जिन क्षेत्रों से उनको अधिक से अधिक लाभ संभव हो सके, उन क्षेत्रों में केवल पैसा लगाया जिन क्षेत्रों से उन्हें अधिक से अधिक लाभ संभव हो सके और उन्हीं तकनीकों पर काम किया। तो वित्तीय पूंजीवाद एक प्रकार की ऐसी प्रक्रिया है जिसमें वित्त का प्रयोग करके, पूंजी का प्रयोग करके पूंजी कमाने का प्रयास किया जाए। इस पद्धति में मुख्यतः ब्रिटिश सरकार ने क्या किया, इसमें ब्रिटिश सरकार ने पूंजी का व्यापक मात्रा में निवेश किया और इन्वेस्टमेंट करने के लिए अन्य उद्योगों को, अन्य उद्योगपतियों को और ब्रिटिश उद्योगपतियों को भी आकर्षित किया गया। इसमें मुख्यतः सबसे जो प्रमुख निवेश किया गया ब्रिटिश सरकार द्वारा, वह कहाँ किया गया, वह किया गया रेलवे में। रेलवे, रेलवे का विकास तिरपन से शुरू हुआ, आगे चल के बढ़ता गया। तो इस दशा में क्या किया, वित्तीय पूंजीवाद के अंतर्गत रेलवे में जो पूंजी निवेश हुआ वह पूंजी निवेश किया गया गारंटी पद्धति पे। गारंटी पद्धति का मुख्यतः तात्पर्य था कि इसमें इस बात के लिए गारंटी दी गई कि अगर जो भी व्यक्ति इन भारत में पैसा निवेश करता है उसका पैसा किसी भी मामले में किसी भी स्थिति में डूबने नहीं पाएगा और उसे कम से कम इतना परसेंट निश्चित रूप से लाभ होगा। तो उसको लाभ की गारंटी दी गई और कहा गया अगर अधिक लाभ होगा तो उसके बदले में आपको इंसेंटिव अलग मिलेगा, उसके बदले में आपका शेयर भी बढ़ जाएगा। इसे कहते हैं गारंटी पद्धति। तो गारंटी पद्धति पे भारत में पूंजी का निवेश किया गया और इस पूंजी का निवेश सबसे पहले सबसे ज़्यादा व्यापक मात्रा में कहाँ किया गया, तो याद देखिएगा पूछता है कि ब्रिटिश सरकार ने, ने निम्नलिखित किन भारतीय क्षेत्रों में सबसे पहले पूंजी का निवेश किया। और दूसरा क्वेश्चन आपको पूछता है कि निम्नलिखित में से किन क्षेत्रों में ब्रिटिश पूंजी के निवेश का क्रम किस प्रकार रहा है। तो ब्रिटिश सरकार ने जो अपनी पूंजी भारत में लगाई है, पैसा लगाया है कमाने के लिए, वो सबसे ज़्यादा किस में लगाया, दूसरे स्थान पर किस में लगाया, तीसरे स्थान पर किस में लगाया, इसका क्रम आता है। ठीक है, तो ब्रिटिश सरकार ने जो पहला सबसे ज़्यादा पूंजी निवेश किया वह भारत में, वह किया पहले नंबर पे रेलवे में। ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में नियोजित पूंजी का क्रम है। ठीक है, भारत में नियोजित, ठीक है, इन्वेस्टेड जो इन्वेस्टमेंट किया गया उसकी पूंजी का क्रम क्या है, पहले नंबर पे रेलवे, दूसरे नंबर पे चाय, तीसरे नंबर पे कॉफ़ी, चौथे नंबर पे रबड़, रबड़ और पांचवें नंबर पे नील। ये भारत में पूंजी निवेश का क्रम है। यह भारत में पूंजी निवेश का क्रम है। इस क्रम में रेलवे का विकास तो हमने पहले कह दिया कि इंडियन पेनिनसुला कंपनी के माध्यम से किया गया पहले शुरुआत में।
जहाँ तक चाय बागान की बात है, भारत में चाय बागान की शुरुआत 1835 से हुआ है। भारत में चाय बागान जो लगाया गया है वह पहला चाय बागान असम में 1835 में लगाया गया था, तो यहाँ शुरू होता है, जबकि असम चाय कंपनी जो है वह अठारह सौ उनतालीस में बनी है। असम चाय कंपनी अठारह सौ उनतालीस में बनी है, जबकि चाय बागान जो पहला स्थापित हुआ है वह चाय बागान स्थापित हुआ है 1835 में और असम चाय कंपनी बनी है अठारह सौ उनतालीस में। याद रखिएगा, असम चाय कंपनी अठारह सौ उनतालीस और पहली चाय बागान, ठीक है, जो पहला चाय बागान बना है वह चाय बागान पहला कब है? पहला जो चाय बागान है भारत में वह चाय बागान आपका 1835 का है, जबकि चाय कंपनी अठारह सौ उनतालीस की है। तो इनके माध्यम से भारत पूंजी का निवेश किया गया और इसी के माध्यम से इन, इन सभी प्रक्रियाओं के माध्यम से, चाहे आपका वित्तीय वाणिज्यिक पूंजीवाद हो, चाहे औद्योगिक पूंजीवाद हो, चाहे वित्तीय पूंजीवाद का दौर हो, हर दौर में ब्रिटिश सरकार ने, औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था ने लगातार भारत का शोषण ही किया और इसके माध्यम से भारत के संसाधनों का लगातार इन लोगों ने दोहन ही किया। अब अगर समझा जाए, जबकि अब सोचिए, एक तरफ तो वाणिज्यवाद को बल दिया गया और इस प्रक्रिया में क्या हुआ कि बाजारीकरण करने के लिए भारत के कुटीर उद्योगों को नष्ट किया गया, भारत के लघु उद्योगों को नष्ट किया गया, भारत के परंपरागत उद्योगों को नष्ट करने का प्रयास किया गया। और इस प्रयास में जिसे दादा भाई नौरोजी ने बी औद्योगिकरण कहा है, डी इंडस्ट्रियलाइजेशन कहा है, इस प्रक्रिया में सबसे ज़्यादा दुष्प्रभाव जो पड़ा है वो पहली जो भारत का सेक्टर है वह है आपका सूती वस्त्र उद्योग। तो भारत का पहला सेक्टर है सूती वस्त्र उद्योग सेक्टर, जिस सेक्टर में ब्रिटिश अर्थव्यवस्था का पहला दुष्परिणाम देखा जा सकता है। और इन लोगों ने क्या किया, अलग-अलग नियम के माध्यम से सूती वस्त्रों पे लगातार प्रतिबंध लगा दिया, उन पे टैक्स बढ़ा दिया, उनके उत्पादन को हतोत्साहित करना शुरू कर दिया, ठीक है। और यहाँ तक कि इन लोगों ने आगे चल के एक नियम पारित किया कि सूती वस्त्र और रंगीन सूती वस्त्र पहनने पे प्रतिबंध तक लगा दिया। तो मतलब इन सब के माध्यम से लगातार इन लोगों ने भारतीय अर्थव्यवस्था को कमज़ोर करने का ही पूरा प्रयास किया। जबकि भारतीय सूती वस्त्र की व्यापकता आप इस दृष्टिकोण से देख सकते हैं कि आ, एक महत्वपूर्ण विद्वान रहे हैं, इनका नाम है डेनियल डिफो, जिनका नाम है डेनियल डिफो। डेनियल डिफो ने एक उपन्यास लिखा है जिसका नाम है रॉबिन्सन क्रूसो। तो रॉबिन्सन क्रूसो क्या है, उपन्यास का नाम है। यह डे, डेनियल डिफो ने इसको लिखा है। इस उपन्यास में उन्होंने लिखा है कि जो भारतीय कपड़े हैं, ठीक है, वे कपड़े मुख्यतः हमारे बाज़ारों में, हमारे घरों में, हमारे शयन शयन गृहों में, यहाँ तक कि हमारे तकिए में, हमारी चादरों में, ठीक है, हाँ, मतलब बताते हैं कि हर जगह पे भारतीय जो वस्त्र हैं वह पूरी तरह से छा गए हैं, पूरी तरह से अधिकार कर लिया है। यह आपको जो यह कमेंट है डेनियल डिफो का, यह कमेंट आपको याद दिलाएगा प्लिनी के कमेंट से। जब प्लिनी भारत रोम के व्यापार की बात करता है अपने नेचुरल हिस्टोरिका में, और वह कहता है कि भारत से जो विलासिता की वस्तुएं हैं वह इतना ज़्यादा मात्रा में रोम में खरीदी जा रही हैं, इसके कारण रोम का लगातार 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 रोम से बड़ी मात्रा में इसका जो धन है वह बहिर्गमित हो रहा है, वह धन बाहर भारत जा रहा है और इस पर वह आंसू बहाता है और कहता है लगभग यह धन जो है यह प्रतिवर्ष पचपन करोड़ सेस्टर्स के बराबर है। सेस्टर्स वहाँ की मुद्रा है, ठीक है, उसकी बात करता है। आगे वह कहता है कि भारत रत्नों की जननी है। कौन कहता है? प्लिनी कहता है नेचुरल हिस्टोरिका में कि भारत रत्नों की जननी है। हाँ, और कहता है कि भारतीय सामान जो है वह हमारे घरों, ठीक है, हमारे बिस्तरों आदि में पहुंच गए हैं। तो वह भी बात करता है कमेंट, लेकिन वह बात करता है मौर्योत्तरकालीन, वह बात करता है मौर्योत्तरकालीन आर्थिक नीति के बारे में, व्यापार वाणिज्य की नीति के बारे में। और डेनियल डिफो बात करते हैं रॉबिन्सन क्रूसो में औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था के बारे में। जो भारत में औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था का विकास हुआ, इस अर्थव्यवस्था के बारे में मुख्यतः डेनियल डिफो बात करते हैं। तो कुल मिला के इन सब प्रक्रियाओं के फलस्वरूप फलस्वरूप भारत में ब्रिटिश सरकार ने वाणिज्यवादी नीति के फलस्वरूप इन क्षेत्रों पर एकाधिकार किया, भारत को एक बाजार के रूप में परिवर्तित किया, भारत के परंपरागत उद्योगों को नष्ट करने का प्रयास किया, भारत में एक तरह तरफ औद्योगिकरण करने का प्रयास किया, तो दूसरी तरफ भारत भारत के परंपरागत ढांचे को नष्ट करके यहाँ पे बी औद्योगिकरण की प्रक्रिया को भी लगातार बढ़ाने का इन लोगों ने प्रयास किया है। ठीक है, अब आइए पूंजीवाद पे। Capitalism या पूंजीवाद शब्द का पहली बार प्रयोग कार्ल मार्क्स ने किया है। कार्ल मार्क्स ने दास कैपिटल में इनमें पूंजीवाद सिद्धांत, पूंजीवादी पद्धति के बारे में व्यापक चर्चा किया है और पूंजीवाद शब्द का पहली बार प्रयोग भी कार्ल मार्क्स ने ही किया है। आइए देखिए पूंजीवाद क्या है।
पूंजीवाद वस्तुतः वाणिज्यवाद की अगली प्रक्रिया है या अगला चरण है। पूंजीवाद वाणिज्यवाद का का अगला चरण है। वस्तुतः यह माना जाता है कि यूरोपीय सामंतवाद यूरोपीय सामंतवाद की प्रक्रिया या सामंतवाद के जो पतन की प्रक्रिया शुरू हुई, समझिएगा फिर से, यूरोपीय सामंतवाद के पतन की प्रक्रिया में या पतन के पश्चात पश्चात नवोदित जो जो नए रूप से अभी उद्भूत हुए, जो नवोदित औद्योगिक समाज था, ठीक है, जो नव, नवोदित समाज था वस्तुतः यह क्या किया, यह औद्योगिक क्रांति के बल पर, औद्योगिक क्रांति के बल पे बल पे आगे बढ़कर पूंजीवाद के विकास को संभव बनाता है। तो एक प्रकार से आप इसे कह सकते हैं कि वस्तुतः जो पूंजीवाद का विकास है वह यूरोप में सामंतवाद के पतन के पश्चात उद्भूत हुए नवोदित औद्योगिक समाज द्वारा औद्योगिक क्रांति के लहर पे आगे, लहर पे चलकर, लहर पे चलकर पूंजीवाद का विकास किया जाता है। तो पूंजीवाद का विकास मुख्यतः मुख्यतः साम यूरोपीय सामंतवाद के पतन के पश्चात औद्योगिकरण करण और औद्योगिक क्रांति के फलस्वरूप संभव होता है। ठीक, पूंजीवाद, अब समझिए पूंजीवाद है क्या। पूंजीवाद की जो प्रक्रिया है, इसके पहले पूंजी जाना जरूरी है। पूंजी का मतलब होता है कैपिटल, पूंजी या कैपिटल, इसका मतलब होता है कि अपने उपभोग व्यय के अतिरिक्त, अपने उपभोग व्यय के अतिरिक्त जो भी धन कमाया जाता है या जो भी धन बचता है, जो भी वस्तु बचती है, जो भी हमारा सरप्लस प्रोडक्शन होता है, ठीक है, वह, ठीक है, जो निवेश के लिए बचता है वह कहलाता है आपका पूंजी। फिर समझिएगा, अपने उपभोग व्यय के अतिरिक्त जो भी धन या जो भी वस्तु निवेश करने के लिए बचती है वह कहलाती है पूंजी, वह कहलाती है पूंजी। और जब उस पूंजी के माध्यम से पूंजी कमाने का प्रयास किया जाता है तो वह प्रक्रिया कहलाती है पूंजीवाद। सर जैसे फॉर इंस्टेंस मान लीजिए कि आप एक महीने में दस हज़ार कमाते हैं और आठ हज़ार रुपया आप इनिशियल एक्सपेंडिचर आपका है उस पर खर्च कर देते हैं, आप रहने खाने आज पे खर्च कर दे रहे हैं जो आपका आवश्यक खर्च है, तो आठ हज़ार तो आपका आवश्यक खर्च है। इसका मतलब है आप पास निवेश करने के लिए, इन्वेस्टमेंट के लिए कितना बचता है, दो हज़ार।
ये क्या है? 2000 वही धन है जो सरप्लस प्रोडक्शन है, जो आपसे बचता है और इसी को आप खर्च कर सकते हैं, कहीं लगा सकते हैं निवेश के लिए, इसी को आप बैंक में रख सकते हैं, इंटरेस्ट ले सकते हैं, इसी को आप बिजनेस में लगा सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। तो अपने उपभोग व्यय के अतिरिक्त जो भी धन निवेश के लिए बचता है वह धन कहलाता है पूंजी। और जब इस बचे हुए धन का प्रयोग, ठीक है, इस धन का प्रयोग या पूंजी का प्रयोग पूंजी कमाने में किया जाता है तो उसे कहते हैं पूंजीवाद। तो पूंजीवाद एक ऐसी प्रक्रिया है, पूंजीवाद एक ऐसी प्रक्रिया है जिस प्रक्रिया के अंतर्गत, जिस प्रक्रिया के अंतर्गत मुख्यतः मुख्यतः पूंजी के प्रयोग के साथ साथ पूंजी के प्रयोग के आधार पर पूंजी कमाने का प्रयास किया जाता है, उसे हम कहते हैं पूंजीवाद, उसे हम कहते हैं पूंजीवाद। आगे समझिएगा, कार्ल मार्क्स कहता है कि पूंजीवाद जो है यह प्रक्रिया मुख्यतः मानव श्रम के शोषण पर आधारित होती है। पूंजीवादी पद्धति वस्तुतः एक प्रकार से मोटे तौर पर कह सकते हैं कि पूंजीवादी पद्धति श्रम के शोषण पर आधारित प्रक्रिया होती है जिसमें श्रम का शोषण होता है, ठीक है, जिसमें श्रम का शोषण होता है। अब आगे समझिएगा, पूंजीवाद का जो विकास हुआ, समझिएगा कि जैसे मान लीजिए पूंजीवादी प्रक्रिया में क्या हुआ कि अलग अलग अनेक उद्योग स्थापित किए गए, अनेक कंपनियां बनाई गई, अनेक मॉल बनाए गए, वर्तमान में अनेक पीवीआर बनाए गए, बड़ी बड़ी कंपनियां, मल्टीप्लेक्स सब इन्हीं पूंजीपतियों के हो गए। अब जब ये पूंजीपति हो गए, ठीक है, बड़े बड़े मल्टीप्लेक्स आदि खोल लिए, तो यहाँ पे इन लोगों ने व्यापक औद्योगिकरण किया, व्यापक मशीनीकरण किया। अब इसमें क्या होगा, जब औद्योगिकरण बढ़ेगा, मशीनीकरण बढ़ेगा, तो मानव के श्रम का शोषण होगा। औद्योगिकरण जो करण मुख्यतः जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है, यह मुख्यतः स्वयं मानव के श्रम के शोषण पर आधारित प्रक्रिया है। लेकिन क्या होता है कि जैसे जैसे मशीनों का विकास बढ़ेगा, मानव के श्रम की वैल्यू गिरेगी। लेकिन पूंजीवादी व्यवस्था में क्या होती है, अत्यधिक मशीनीकरण होता है, अत्यधिक औद्योगिकरण होता है। तो पूंजीवादी व्यवस्था में क्या होता है, श्रम का शोषण और ज़्यादा होता है। इसीलिए पूंजीवादी व्यवस्था मुख्यतः श्रम के शोषण पर आधारित व्यवस्था होती है। इस व्यवस्था के अंतर्गत क्या होता है कि मशीन और तकनीक के प्रयोग के माध्यम से जो वर्किंग क्लास होती है, जो कामगार वर्ग होता है, इसका अत्यधिक शोषण होता है, इसका सर्वाधिक शोषण होता है। और ऐसी प्रक्रिया में जब शोषण अधिक होता है तो इस वर्ग में असंतोष और आक्रोश भी अधिक होता है, जो मार्क्स के इतिहास लेखन का मुख्य लक्ष्य रहा है। मार्क्स ने पूंजीवादी व्यवस्था की खामियों के कारण ही पूंजीवाद के पतन को निर्धारित किया है और इस पतन की प्रक्रिया में अंततः जीत किसकी होती है, वर्किंग वर्किंग क्लास की जीत होती है। और इस प्रक्रिया को मार्क्स ने ऐतिहासिक नियतिवाद कहा है। इस प्रक्रिया को मार्क्स ने मुख्यतः हिस्टोरिकल डिटर्मिनिज्म का सिद्धांत कहा है। और इस प्रक्रिया को सिद्ध करने के लिए इसके पतन की प्रक्रिया को सिद्ध करने के लिए क्लास स्ट्रगल या वर्ग संघर्ष का सिद्धांत दिया है। क्लास स्ट्रगल या वर्ग संघर्ष का सिद्धांत दिया है। तो कुल मिला के समझिएगा कि अब जब पूंजी से पूंजी बढ़ा, औद्योगिकरण के कारण पूंजीपतियों ने पैसे के माध्य, पैसे का निवेश करके अधिक पैसा कमाया, मिल फैक्ट्री, कारखाने, माल्स, पीवीआर्स बड़े बड़े लोगों ने स्थापित कर लिया। तो एक तरफ से पूरी तरफ से जो पैसा है, ठीक है, वह पूरी तरह से सेंट्रलाइज्ड हो गया इन्हीं पूंजीपतियों और पूंजीपति वर्ग में, और ये समाज के मुख्य वर्ग के रूप में उद्भूत हो गए और समाज के संसाधनों पर पूरी तरह से इन लोगों ने एकाधिकार कर लिया, तो इनका पूरी तरह से मोनोपोली हो गया। तो ऐसी कंडीशन में, में लेनिन कहता है कि जब पूंजीवाद की प्रक्रिया अपने उच्चतम स्तर पहुंचेगी, ठीक है, तो क्या करती है कि यह साम्राज्यवाद को जन्म देती है। हाँ, साम्राज्यवाद, इसीलिए, आ, लेनिन का एक महत्वपूर्ण किताब है, ग्रंथ है, वो उसका नाम है साम्राज्यवाद, साम्राज्यवाद पूंजीवाद की उच्चतम दशा, पूंजीवाद की उच्चतम अवस्था, imperialism, imperialism the highest stage of capitalism, imperialism the highest stage of capitalism. तो यह और एक दूसरा इनका महत्वपूर्ण ग्रंथ है what is to be done, Lenin, Lenin का एक अन्य महत्वपूर्ण ग्रंथ है what is to be, what is to be done, और यह साम्राज्यवाद पूंजीवाद की उच्चतम अवस्था, यह इनका महत्वपूर्ण ग्रंथ है। इसी तरह समझिएगा लाला लाजपत राय का कथन था, वो कहते हैं कि सैन्यवाद और, सैन्यवाद और साम्राज्यवाद पूंजीवाद के जुड़वे बच्चे हैं। लाला लाजपत राय का कमेंट था, ये तो आपका लेनिन का है ग्रंथ है, लेनिन। लाला लाजपत राय का कथन था, कहते हैं कि सैन्यवाद और साम्राज्यवाद पूंजीवाद के जुड़वे बच्चे हैं, पूंजीवाद के दूसरे जुड़वे हैं, जुड़वे बच्चे हैं। भारत में जो ब्रिटिश सरकार द्वारा या औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था के द्वारा जो पूंजी का निवेश हुआ, इस पूंजी के निवेश और इसके शोषण की प्रक्रिया को उद्घाटित करते हुए हिंदुस्तान रिव्यू ने लिखा था। हिंदुस्तान रिव्यू ने, हिंदुस्तान रिव्यू ने, हिंदुस्तान रिव्यू ने भारत में पूंजी के निवेश को लूटपाट के अंतर्राष्ट्रीय तंत्र की संज्ञा दी थी। लूटपाट के अंतर्राष्ट्रीय तंत्र, लूटपाट के अंतर्राष्ट्रीय तंत्र की संज्ञा दी थी। लूटपाट के अंतर्राष्ट्रीय तंत्र की संज्ञा दी थी किसने? हिंदुस्तान रिव्यू ने। अब अगर समझिएगा, अगर थोड़ा सा ब्रिटिश सरकार के परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो ब्रिटिश सरकार जब भारत में पूंजी का निवेश करती है, अपनी अंतिम अवस्था में आती है, तो पूंजी का निवेश उन्हीं क्षेत्रों में करती है जहाँ पे उसको पूंजी कमाने की संभावना ज़्यादा होती है। इस प्रक्रिया में क्या किया उसने, पूंजी का प्रयोग लगातार करना शुरू किया और पूंजी के माध्यम से भारत के सभी बाजार पे अधिकार कर लिया। और इस अधिकार के बाद धीरे धीरे अब वो साम्राज्यवादी गतिविधियां अपना स्थापित करना शुरू कर दिया, भारतीय मामलों में हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया, भारतीयों को समय समय पे सहायता देना, सैनिक सहायता देना शुरू कर दिया, जिसे हम हम सब्सिडी अलायंस पॉलिसी सहायक संघ के रूप में देख सकते हैं। तो भारत में अनेक नीतियों के माध्यम से भारत के संसाधनों पे अपनी पहुंच बना लिया। तो इस प्रक्रिया के माध्यम से लगातार क्या किया, इस व्यवस्था ने लगातार भारतीय संपत्ति पर अधिकार करना शुरू कर दिया, भारतीय संसाधनों पर अधिकार करके ब्रिटिश साम्राज्यवाद के लिए एक प्रकार का प्लेटफार्म तैयार कर दिया, एक प्रकार का इसने बैकग्राउंड तैयार कर दिया जिस पे चल के आगे ब्रिटिश साम्राज्यवाद का मुख्य आधार स्थापित हो पाया। तो पूंजीवादी व्यवस्था ने वास्तव में ब्रिटिश साम्राज्य के वाद के लिए एक आधार का मुख्यतः काम किया। अच्छा, जो रेलवे में आज में पैसा भी निवेश किया गया वो मुख्यतः इसी दृष्टिकोण से किया गया। जैसे कार्ल मार्क्स तो कहते हैं कि रेलवे जो है वह भारत में भार, भारत भारत के आधुनिकीकरण का अग्रदूत बनेगा, ठीक है, और भारत के विकास का अग्रदूत बनेगा। भारत में विकास आधुनिकीकरण का अग्रदूत, रेलवे भारत में आधुनिकीकरण का अग्रदूत साबित होगा और भारतीय विकास का अग्रदूत होगा, ठीक है। वो मानते हैं कि रेलवे से ये सब लाभ होगा, लेकिन वास्तव में रेलवे का विकास पूरी तरह से इस दृष्टिकोण से नहीं किया गया था, बल्कि रेलवे का विकास वास्तव में जो ब्रिटिश साम्राज्य के औद्योगिकरण की प्रक्रिया थी, बाजारीकरण की प्रक्रिया थी और पूंजी कमाने की प्रक्रिया थी, उन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए किया गया था, उन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए किया गया था। इसीलिए बाल गंगाधर तिलक कहते हैं कि रेलवे पे खर्च किया गया धन, रेलवे पे खर्च किया गया धन वैसे ही है जैसे कि एक व्यक्ति एक व्यक्ति दूसरे की पत्नी के श्रृंगार पे पैसा खर्च करे, एक व्यक्ति दूसरे के पत्नी के श्रृंगार पे पैसा अपना खर्च करे, ठीक है, वैसे ही व्यवस्था रेलवे पे ब्रिटिश सरकार का पैसा खर्च करना था, ठीक है। अब आते हैं, अगर मार्क्सिज्म में थोड़ा सा और डीप देखें, पूंजीवादी व्यवस्था में मानव का और श्रम का कैसे शोषण होता है, किस तरह पूंजीवादी प्रक्रिया कामगार वर्ग के विपरीत होती है, किस तरह पूंजीवादी व्यवस्था में आम जन का लगातार शोषण होता है, और जो सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर और सेंट्रलाइजेशन ऑफ जो कैपिटल होता है, धन का संकेंद्रण कैसे एक विशेष वर्ग में पहुंच जाता है, इसके लिए इसके लिए कार्ल मार्क्स ने ने पिरामिड ऑफ Capitalism प्रस्तुत किया है। पिरामिड ऑफ Capitalism क्या है, देखिए Capitalism, पिरामिड ऑफ Capitalism में कार्ल मार्क्स इस शोषण की प्रक्रिया को दर्शाते हैं कि शोषण की प्रक्रिया किस क्रम से चलती है और कैसे होता है। देखिए तो मुख्यतः पूंजीवाद का सिद्धांत जो कार्ल मार्क्स का है वह पूंजीवादी व्यवस्था में श्रमिकों के शोषण को उद्घाटित करने की एक पद्धति रही है। और इस प्रक्रिया में कहते हैं कि समाज के सबसे निचले हाशिए पर, समझिएगा, समाज के सबसे निचले हाशिए पर वर्किंग क्लास होता है, आम जनता होता है, जो कार्य करता है, जो उत्पादक वर्ग होता है, प्रोडक्टिव क्लास होता है। यह प्रोडक्टिव क्लास क्या करता है, यह सबके लिए खाने की व्यवस्था करता है, ठीक है। तो यह क्या करता है कि we feed, we feed for all, समझिएगा पहला जो है यह कहता है we feed, ये, आ, ये पहला जो सबसे नीचे वाला वर्ग है बेचारा आम जनता का, मान लीजिए इसको ए, ये इसका क्या नारा होता है, ये कहता है we feed, we feed, we feed, we feed you all, हम आप सभी को खाना खिलाते हैं। We feed, we feed you all, हम आप सभी को खाना खिलाते हैं। पहले वाले का नारा होता है, पहले वाला क्या काम करता है, पहले वाला सबके लिए खाने की व्यवस्था करता है, ठीक है। और दू-, ठीक है, तो यह वर्ग किसका हो गया, यह वर्किंग क्लास का हो गया। इसके ऊपर देखिए बी, बी क्या करता है, बी में कौन वर्ग होते हैं, यहाँ अभिजात वर्ग होते हैं, उच्च वर्ग होते हैं, बुर्जुआ वर्ग होता है जिसे मार्क्स कहता है, बर्जगाइस है, ठीक है, जो अनुत्पादक वर्ग है, जो काम तो नहीं करता है लेकिन संसाधनों पर अधिकार किया जाता है, खाना पीना, उ-, यह क्या है, यह उप-, यह आपका उपभोक्ता वर्ग है। यह वर्ग मार्क्स के दर्शन में कौन है, यह है मार्क्स के दर्शन में नगर के निवासी हैं, बुर्जुआ वर्ग हैं और पूंजीपति वर्ग हैं, समझिएगा। तो दूसरा वाला क्या कहता है, इसका नारा यह कहता है we feed for, we feed for you, हम आपके लिए खा, आपके कारण खाना पाते हैं, या, या लिखिएगा we eat for you, we eat for you, we eat for you, हम आपके कारण खाना पाते हैं या खाना खाते हैं। तो पहला वर्ग क्या हो गया, यह वर्ग हो गया वर्किंग क्लास, मतलब कामगार वर्ग, कामगार वर्ग मतलब सैन्य, अ, मतलब श्रमिक, मजदूर, कृषक आदि हो गया। दूसरा वर्ग क्या हो गया, बर्जगाइस या बुर्जुआ वर्ग या उच्च वर्ग, ठीक, ये हो गया। अब तीसरा आ जाइए, ए बी हो गया, सी, सी में क्या होता है? सी में इसके ऊपर आते हैं तीसरे वर्ग वाले, जो मुख्यतः सैनिक वर्ग और अधिकारी वर्ग होते हैं। सैनिक और अधिकारी होते हैं, इसको कह सकते हैं आप सैनिक अधिकारी, ब्यूरोक्रेसी, सैनिक और अधिकारी वर्ग। ये क्या करते हैं? सैनिक और अधिकारी वर्ग जो होते हैं, यह मुख्यतः इनका, ये क्या कहते हैं, इनके लिए मार्क्स कहता है ये होते हैं वी शूट एट यू, हम आप पे गोली चलाते हैं। जैसे पुलिस अधिकारी आदि वर्तमान में तो ये गोली चलाने, मारने पीटने काम करते हैं। चौथे वर्ग आ जाए इसके ऊपर डी, इसके ऊपर होता है धर्म, इसके ऊपर होता है धर्म, रिलीजन, ठीक है, धर्म या रिलीजन, जिसमें कौन आते हैं आपके मुख्यतः प्रीस्ट या पादरी वर्ग, पादरी और पुरोहित वर्ग आते हैं, पादरी और पुरोहित वर्ग आते हैं। ये क्या कहते हैं? वी फूल यू, हम आपको मूर्ख बनाते हैं। वी फूल यू, हम आपको मूर्ख बनाते हैं। इसके ऊपर कौन आते हैं? इसके ऊपर आते हैं आपके शासक वर्ग, शासन प्रशासन जुड़े हैं जो शासन करते हैं, शासक वर्ग। ये क्या कहते हैं? वी रूल यू, ठीक है, हम आप पे शासन करते हैं, वी रूल यू, हम आप पे शासन करते हैं, ठीक। और सबसे ऊपर क्या होता है? सबसे ऊपर होता है, हटा दिए इसको, सबसे ऊपर होता है कैपिटल या पूंजी। ये क्या होता है? पूंजी, पूंजीवाद या पूंजी। तो सबसे ऊपर क्या हो जाता है आपका? कैपिटल, मतलब पूंजी, मतलब धन, इसको लिख लीजिए, या पूंजीवादी प्रक्रिया। तो यह सबसे ऊपर हो जाता है आपका पूंजी या कैपिटल। देखिए यह लगातार जो पिरामिड नुमा संरचना है, ऊपर इसमें वाइट्स होती है, चौड़ाई ज़्यादा होती है क्योंकि आम जनता की संख्या ज़्यादा होती है। ये हो गया आपका इस तरह, ये कम है इस तरह, ये और कम होंगे, ये नैरो होते जाएगा। यही आपका पिरामिड नुमा संरचना है, ठीक है, ये आपका पिरामिड नुमा संरचना है। इसे कहते हैं पिरामिड ऑफ कैपिटलिज्म, इसे कहते हैं पिरामिड ऑफ कैपिटलिज्म, ठीक है, इसे कहते हैं। तो इस व्यवस्था में इस प्रकार लगातार शोषण होता है, इसीलिए मार्क्स कहता है कहता है कि राज्य शासक वर्ग समझिए, राज्य जो होता है वह शोषण का तंत्र होता है, ठीक है। यह राज्य पूंजीपतियों के साथ मिलकर, उच्च वर्गों के साथ मिलकर, पूंजीपतियों या उच्च वर्गों के साथ मिलकर आम जनता का शोषण करता है, आम जनता के श्रम का शोषण करता है और उनके श्रम में से एक बड़ा बड़ा हिस्सा धन चोरी करके कमाता है, जिसे पूंजीवादी व्यवस्था में लाभ कहा जाता है। और इस व्यवस्था के अंतर्गत जो धर्म होता है वह व्यक्ति को परंपरावादिता के नाम पे, रीति रिवाजों के नाम पर, डर भय श्रद्धा के नाम पर जनता को मूर्ख बनाता है, जनता को बांधे रहता है, अंधविश्वास आदि के नाम पर जनता के विद्रोही प्रवृत्ति को दबाए रखता है, उसको विद्रोह या क्रांति नहीं करने देता है। तो इस प्रक्रिया में वास्तव में समझिए तो शासक वर्ग, पादरी वर्ग और उच्च वर्ग तीनों मिलकर एक जैसा कार्य करते हैं और इससे आम जनता का ही वर्किंग क्लास का लगातार शोषण होता है। तो पूंजीवादी प्रक्रिया वस्तुतः वस्तुतः मार्क्सवादी व्यवस्था में श्रमिकों के या आम जनता के शोषण की प्रक्रिया को दर्शाने का एक सिस्टम रहा है, एक पद्धति रहा है, ठीक है। और तो इसी पद्धति के माध्यम से मार्क्स ने इस प्रक्रिया को निर्धारित किया है।